ब्रेक के बाद आपका स्वागत। आज हम बात करें कि खंड-खंड अखंडता किस तरीके से gurjar samaj के अंदर नजर आ रही है और आरक्षण के आंदोलन से पहले दो फाड़ होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस दो फाड़ के पीछे की वजह क्या है? क्या कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के नेतृत्व में अब gurjar samaj को भरोसा नहीं है और इसके पीछे की वजह क्या है? इसको समझने के लिए एक बयान मैं आपको सुना रहा हूं और बयान है बिधूड़ी जी का। उन्होंने कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के नेतृत्व तो उनके समझौते के दौरान की महत्वाकांक्षा को किस तरीके से बयान के जरिए बताया, इसको जरा सुनिए।
बयाना में दो वार्ता हुई सरकार के साथ, वो मैंने लीड की। तीन वार्ता जयपुर में हुई, वो मैंने लीड की। और उस समय सरकार इस बात के लिए इन प्रिंसिपल तैयार थी कि हम 50 परसेंट के अंदर आपको देंगे। लेकिन बाद में फिर किस तरह से कर्नल साहब को मैनेज किया गया, मैं उसका पब्लिकली उसकी चर्चा नहीं करना चाहता हूँ।
अब कमाल देखिए, एक तरफ खुलेआम ये कहते हैं कि कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला को मैनेज किया गया और दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि उसकी चर्चा वो नहीं करना चाहते, यानी कि इज्जत को उछालते भी हैं और इज्जत को बचाने की कोशिश भी यहां पर करते हैं। यादराम जी, ये किस तरीके की सियासत है सर? अपने ही नेताओं की पगड़ी को उछालते हैं और फिर कहते हैं कि नहीं, इसका खुलासा नहीं करेंगे।
जी साहब, अतर सिंह जी वकील साहब ने बताया था कि आपसी दो गांव की लड़ाई थी, कोई दो गांव की लड़ाई नहीं थी। कर्नल साहब को नोता दिया था कि आप टोंटा बाबा मंदिर पर आकर के एक जाजम पर बैठें। वहाँ बिधूड़ी साहब भी बुलाए थे और आप अपनी बात को साफ साफ तौर पर करें।
जी।
कर्नल साहब टोंटा बाबा मंदिर पर नहीं आए, बिल्कुल नहीं आए। इसलिए हम कर्नल साहब की नहीं कह रहे, आरक्षण संघर्ष समिति की नीयत में कहीं ना कहीं खोट है।
जी सर, नियत में तो बिधूड़ी जी के भी खोट है। वो एक तरफ तो कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला पर सवाल उठाते हैं और दूसरी तरफ बताते नहीं है।
बिधूड़ी जी ने स्पष्ट कहा है कि मेरे पास में डॉक्यूमेंट्स पूरे मैं साथ लेकर आया हूँ, कर्नल साहब को बुलाओ, मैं उनको पूरे डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा।
जी।
जब जब भी मैं उनके साथ रहा हूं और समझौते हुए हैं, मैंने मना किया, बिल्कुल मैंने समझौतों पर साइन मेरे हस्ताक्षर नहीं किए हैं।
अगर हस्ताक्षर नहीं किए तो पांच बार क्यों समझौता वार्ता का हिस्सा बने? पहली बार हस्ताक्षर नहीं किए, दूसरी बार हस्ताक्षर नहीं किए, तीसरी बार हट जाते, फिर क्यों सामने रहे?
इसके बाद में वे वो सी, उनकी एक गलती है, वो सीधे ही दिल्ली चले गए, वे पब्लिक के बीच में नहीं पहुंचे। पब्लिक के बीच में जो बात उन्होंने अब बताई है वो बात उनको काफ़ी दिन पहले बता देनी चाहिए थी।
जी। ठीक है, अतर सिंह जी, सर किस तरीके से कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला मैनेज हो जाते हैं और क्या यही वो मैनेजमेंट है जिसकी वजह से gurjar samaj का विश्वास खत्म हो रहा है?
नहीं तो कभी विश्वास खत्म हुआ था और न कभी होगा। ये एक मैनेजमेंट है जिसके तहत ये सारा काम हो रहा है और बाकी पूरा gurjar samaj बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं।
जी। तो सर खुलकर कहिए, बिधूड़ी जी झूठ बोल रहे हैं।
वो झूठ बोल रहे हैं।
बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। कोई बात थी तो बताओ ना। आप आकर के Rajasthan आते हो, जब कोई बात तोड़नी होती है आप Rajasthan चले आते हो, government मैनेज करती है, दो बात कह के चले जाते हो, कोई बात है उसे बता दो ना।
जी। जी। ठीक है, मानचंद खंडेला जी हमारे साथ जुड़ गए हैं विश्लेषक के तौर पर। मानचंद जी, आपने बयानों को भी सुना और दो धड़े जो मेरे साथ यहाँ पर बैठे हैं जो कह रहे हैं कि वो एक हैं, उनको भी आपने सुना है। सर, ये किस तरीके की सियासत gurjar samaj के अंदर चल रही है? एक दूसरे पर कालिक भी पोती जाएगी और फिर कहेंगे कि नहीं, हम उस पर कुछ कहने को तैयार नहीं।
देखिए, मैं एक मनोवैज्ञानिक और मनोवृत्ति वाला एक आपको बात बता रहा हूँ कि जब जब भी आंदोलन ज़्यादा विलंबित होंगे, तेज़ी से दौड़ेंगे तो थकेंगे वो। और सरकार की वास्तव में नीति ये है कि ये थका दें।
जी
दूसरी बात ये होती है, पूरी दुनिया जानती है कि बांटो और राज करो। अब ये वास्तव में बांट रहे हैं और उसके बाद में राज करने वाले राज कर रहे हैं।
सर, बांट रहे हैं, gurjar samaj बट रहा है।
मैं मैं तीसरी बात वहीं पे आ रहा हूं। अब तीसरी बात ये, जब जब भी ये विलंबित होंगे इस प्रकार के आंदोलन, तो जो नेतृत्व है ना वो कुछ लेना चाहता है।
जी।
अब एक बात मैं आपसे ये कहना, भैंसला साहब के बारे देखिए, नहीं मैंने नहीं, मैं कहना चाह रहा हूँ भैंसला साहब के बारे में कहना चाह रहा हूँ, आप समाज के नेता है ना, समाज के लिए काम कर रहे हैं, तो टिकट क्यों ले रहे हैं?
सर, लेना चाहते हैं यानी कि मैनेज होना चाहता है। जी।
हारते या जीतते क्यों हैं चुनाव में? उसके बाद में कभी आप अंग्रेजी में कभी हिंदी में क्यों बोलते हैं? इसका मतलब आप कुछ लेना चाहते हैं। और जहां तक बिजोड़ी साहब का है, उनका काम वास्तव में केंद्र का है। असलियत तो ये कि केंद्र में राजनीति वो करना चाह रहे हैं और यहाँ वास्तव में गुजरों को कहलवाना चाह रहे हैं और वास्तव में कहीं ना कहीं वे, यानी उनकी, उनके साथ में क्या,
जी। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि एक Rajasthan में राजनीति करना चाहते हैं, केंद्र में राजनीति करना चाहते हैं और मोहरा gurjar samaj है।
हाँ, और मैं ये कहना चाह रहा हूँ ये दोनों का ही क्या है कि यहाँ निशाना जो है ना इधर है और नजरें उधर है।
जी।
और ये वास्तव में ये गुर्जर समाज के सारे यहाँ शायद प्रतिनिधि बैठे हैं, मैं कहना चाह रहा हूँ उनका शोषण कर रहे हैं, वो उनको उत्पीड़ित कर रहे हैं, उद्वेलित कर रहे हैं और उसके बाद में वहां पर पटरी पर ला रहे हैं और उसके बाद में समझौता कर रहे हैं।
जी। जी।
अरे समझौता करना क्या है आपको कि पांच प्रतिशत अंदर मिलना चाहिए।
ठीक, ठीक है, ठीक है, मेरे पास वक्त की मानचंद जी कमी है।
और
नरूका जी, सर कोई ऐसा ठोस समझौता सरकार की तरफ से क्यों नहीं दिया जाता? ना वो कोर्ट में अटके, ना वो कहीं और अटके, और अगर पांच फीसदी आरक्षण देना है तो मिल जाए।
सर, जो भी सरकार ने जब भी कोई समझौता दिया और या समझौता किया या जो भी एक्ट बनाया, उसमें कभी भी सरकार की ये मंशा नहीं थी कि ऐसा कोई एक्ट जाके कहीं किसी कोर्ट में अटक जाए।
जी।
आप उस एक्ट को अगर अवलोकन करेंगे और समझौता समिति भी उस, उसके दौरान थी, कानूनविद भी उसमें थे शामिल, और उसमें एक्ट में जो भी प्रोविजन दिया गया वो ये सोच के नहीं, ये सोच के मैं कह रहा हूं, मैं सोलंकी जी ये
सर फिर एक काम कीजिए, कानूनविद को बदल दीजिए, जो दस दिन भी ना टिक पाए, जो दस दिन भी ना टिक पाए उस पर कौन सा राय मशवरा? सर वक्त की मेरे पास कमी है।
ये सोच के कभी भी कोई समझौता सरकार नहीं
अतर सिंह जी, क्या
जी
करती कि सरकार ये समझौता कहीं अटके।
विधूड़ी ग्रुप से बातचीत की जाएगी?
हाँ होंगी ना, बैठ के होंगी सारी बातें होंगी,
सर एक तरफ आप कह रहे हैं कि वो झूठे हैं और फिर आप उनसे बातचीत भी करेंगे।
क्यों नहीं करेंगे, अपना आदमी है, खूब बात करेंगे।
उनसे कहेंगे भाई ऐसी क्या कंप्लेंट है जिससे आप हमसे परेशान हो?
जी।
ऐसी कोई बात होगी हमारे समाज के हिस्सा है समाज के अंग है हम उनके पास बैठेंगे। अगर कोई बात है उनके मन की कोई बात है उसे सुनेंगे।
ठीक है, यादराम जी, बिधूड़ी ग्रुप बातचीत करेगा, एक जाजम पर आएगा।
जी सर।
बिल्कुल बात करेंगे, बैठ के बात करेंगे, बात बिल्कुल सही तरीका से ही करेंगे, गलत लोगों के बहकावे में नहीं आएंगे।
तो दो महापंचायत क्यों?
कहाँ हो रही है?
अगर बातचीत एक साथ करनी है तो दो महापंचायत क्यों?
महापंचायत की कोई बात ही नहीं है। कर्नल साहब ने तो ये कही है मेरी कोई बात है मैं तेईस तारीख को उसका जो आगे की रणनीति का खुलासा करूंगा।
जी। जी।
एक एक कानून की बात आई थी,
महापंचायत की तो कोई बात ही नहीं है।
ठीक।
अगर आप मुझे इजाजत दे तो। देखिए सवाल ये, एक लाइन बिल्कुल, कॉन्स्टिट्यूशन में और या जो कानून में ये स्पष्ट है या सर्वोच्च न्यायालय का आदेश है, पचास प्रतिशत ज्यादा आरक्षण नहीं, बस, और इसके अंदर जो कुछ है वो कुछ मिला नहीं।
जी सर, एक लाइन में से। जी। जी।
और
सर सवाल तो इस बीच यह भी है कि जो gurjar samaj के बड़े बड़े नेता है वो खुद एक ऐसा समझौता तैयार क्यों नहीं करते जो कि कानूनन सही हो? क्यों बार बार सरकार की तरफ देखा जाता है?
अरे सर हम यही कहते आ रहे हैं ना कि पचास के भीतर दे दो, पचास के भीतर दे दो, ओबीसी का वर्गीकरण
जी। जी। ठीक है सर, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। यादराम जी आपका भी शुक्रिया, नरूका जी आपका भी शुक्रिया और मानचंद खंडेला जी आपका भी शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए।
एक एक बात, एक बात, एक बात। ओबीसी का वर्गीकरण।
सवाल सिर्फ इतना ही है कि क्या वाकई में gurjar samaj के नेताओं से ही भरोसा यहां पर उठ रहा है और जिस तरीके से दो फाड़ gurjar samaj नजर आ रहा है, क्या इसके पीछे राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हैं जिसको एक दूसरे ग्रुप के नेता बखूबी समझ रहे हैं और इसलिए एक दूसरे को काटने में ही लगे हुए हैं? Big Fight Live में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।